जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Guruji world exam study platform में। दोस्तों, आज की यह वीडियो एक टॉप थर्टी क्वेश्चंस एनवायरनमेंट के मॉडल पेपर फ़र्स्ट पर आधारित है। यानी इस मॉक टेस्ट में आप अगर क्वेश्चंस को कर लेते हो तो आपका जो आने वाला एग्ज़ाम है उसमें आपको लेवल पता चल जाएगा, क्वेश्चंस का लेवल क्या है। तो बहुत ज़बरदस्त आज तक की ये पहली ऐसी वीडियो होगी जो Guruji world exam study पर व्याख्या के साथ प्रोवाइड करा रहे हैं। क्वेश्चन को शिद्दत के साथ कीजिएगा। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है कि ब्राउन पेपर किसे कहा जाता है। चार ऑप्शंस है, हर पाँच सेकंड में इस क्वेश्चन को उखाड़ना है आपको। देखिए, ब्राउन पेपर की जब भी बात होती है तो ऑप्शंस जूट हो सकता है, कपास हो सकता है, चाय या रबड़। तो इन चारों से कैसे क्वेश्चंस बनेंगे ये भी हम जानेंगे। फिलहाल इस क्वेश्चन का जो आंसर बच्चे ऑप्शन नंबर ए मार रहे हैं वो बिल्कुल सही है। अब देखिए, जो एग्जाम पैटर्न के बदलते अनुसार हम क्वेश्चंस को देखते हैं एग्जाम में तो पाँच से सात तरीके के क्वेश्चन इन ऑप्शन से पूछे जाते हैं। जैसे कि अगर हम ब्राउन पेपर की बात करें तो वो जूट को कहा जाता है। स्वर्ण रेशा के नाम से जाना जाए तो वो भी दोस्तों हमें जूट के नाम से ही जाना जाएगा। यानी स्वर्ण रेशा किसे कहा जाता है? जूट को कहा जाता है। अगर स्वर्ण रेशा ब्राउन पेपर जूट है तो ये बताओ जूट का उत्पादन सर्वाधिक किस स्टेट में होता है? तो ये होता है वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल में। भारत में चाय का सबसे बड़ा उत्पादक स्टेट कौन सा है? वो है आसाम की चाय, यानी हम कह सकते हैं lands of tea. Green gold क्रांति की जब भी बात होती है, क्वेश्चन में कई बार पूछा गया है कि ग्रीन गोल्ड क्रांति किससे संबंधित है। ऑप्शंस चाय होते हैं, बादाम होता है, कॉफ़ी होती है, कहवा होता है, तो वहाँ पर भी कंफ्यूज नहीं होना है। ग्रीन गोल्ड क्रांति जो है चाय से संबंधित है। इसके अलावा भारत में रबड़ का सर्वाधिक जो है उत्पादक स्टेट स्टेट कौन सा है? ये केरल है, और मसालों का बाग भी केरल है। तो हमने देखा कि सारे ऑप्शंस को क्लियर किया गया है, और आपको कपास से क्वेश्चन भी पूछा जाता है, कपास से भी लिख लीजिएगा कि जो सफेद सोना है वो किसे कहा जाता है? कपास को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। विश्व का पहला ओजोन परत संरक्षण के लिए सम्मेलन कहां पर हुआ था? दोस्तों क्वेश्चन नंबर टू आपके स्क्रीन पर है विद व्याख्या के साथ। हम देखेंगे दोस्तों यहां पर कि अगर हमारे पास वेनिस आ जाता है, वियना आ जाता है, दिल्ली है या टोक्यो, इस क्वेश्चन में जितनी भी डिटेल आपको नहीं आती है कृपया उसे पॉइंट बनाकर नोट जरूर कर लें। क्वेश्चन को नोट करना नहीं है, पॉइंट बना के, स्टार बना के चीजों को नोट करें। विश्व का पहला ओजोन परत संरक्षण के लिए जो सम्मेलन हुआ है वो कहां पर हुआ था? वो हुआ था वियना में। वियना दोस्तों ऑस्ट्रिया की कैपिटल है, अब ये आपको याद रखना है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि वियना के बाद मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आया। ध्यान दीजिएगा, वियना जो प्रोटोकॉल था वो लगभग लगभग 1900 के दशक का था। उसके बाद अट्ठासी नवासी में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल संरक्षित किया गया। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? तो यह दूसरा कदम था ओजोन परत के संरक्षण के बारे में, तो इसका आंसर ओजोन परत से है। ओजोन दिवस मनाया जाता है प्रत्येक साल के 16 सितंबर को। हवाई जहाज प्रायः उड़ते हैं समताप मंडल में और ओजोन परत भी समताप मंडल यानी स्ट्रेटोस्फीयर में होती है। इसके अलावा और डिटेल में जानेंगे दो पॉइंट कि मेघ गर्जन वायुमंडल किस परत में होता है, यानी जो बादल का बरसना, बादल का गरजना, आंधी आना, तूफान आना, ये किस में होता है? ये ट्रोपोस्फीयर यानी क्षोभ मंडल में होता है। कौन सी गैस वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में उपस्थित है? तो यह नाइट्रोजन है, यानी नाइट्रोजन का जो परसेंटेज है वो 78 परसेंटेज के भी ऊपर है। क्लियर है? सारे फैक्ट आपके क्लियर हो रहे हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके स्क्रीन पर ये रहा। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लें राष्ट्रहित में, क्योंकि चीज़ें बिल्कुल आसान सी नहीं, हमें चीज़ों में फैक्ट ढूंढना है। हम चीज़ों को चैन बाई चैन से कितने क्वेश्चंस निकाल सकते हैं, क्या हमें कोई अधूरी नॉलेज लेना है? नहीं। अब जैसे क्वेश्चन नंबर चाहे वन हो, चाहे टू हो, चाहे थ्री हो, ऐसे ही आपको लगातार आपको व्याख्या मिलेगी। रुधिर दाब मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? देखिए, जब हम रुधिर दाब को मापते हैं, हम रक्तचाप को मापते हैं, तो उसके लिए हमारे पास क्या बैरोमीटर होगा, क्या स्टेथोस्कोप होगा, सिस्मोग्राफ होगा या फिर स्फिग्नोमैनोमीटर होगा? तो दोस्तों हम आपको बता देना चाहते हैं कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो स्फिग्नोमैनोमीटर यानी ऑप्शन नंबर डी के साथ चला जाएगा। यह बात आप दिमाग में रख लीजिएगा। अब बात कर लेते हैं इन चारों ऑप्शंस की, बैरोमीटर, स्टेथोस्कोप, सिस्मोग्राफ और स्फिग्नोमैनोमीटर। तो देखिएगा कि बैरोमीटर से वायुमंडल के दाब को मापा जाता है। क्वेश्चन में अगर आए, आ जाए कल को कि बैरोमीटर से क्या मापते हैं, तो वायुमंडलीय दबाव को मापा जाता है। रक्त संचार की दशा का परीक्षण किस उपकरण से किया जाता है? तो हर डॉक्टर आला टाइप का स्टेथोस्कोप टाइप का अपने गले में रखता है। तो स्टेथोस्कोप क्या करता है? रक्त संचार की दशा का परीक्षण करने में बेहतरीन है। भूकंप की तीव्रता को मापने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं? तो सिस्मोग्राफ का इस्तेमाल करते हैं। और स्फिग्नोमैनोमीटर तो मैंने ऑलरेडी आपको बता ही दिया है कि रुधिर दाब को मापने के लिए स्फिग्नोमैनोमीटर का हम इस्तेमाल करते हैं। तो ये फैक्ट आपके दिमाग में फीड हो चुका होगा, इससे ज़्यादा एग्जाम में पॉइंट पूछे नहीं जाएंगे। अगला है कि किस राष्ट्रीय उद्यान को पक्षियों का स्वर्ग कहा जाता है? हमारे पास ऑप्शन चार हैं कि अगर हम राष्ट्रीय उद्यान की जब भी बात करते हैं तो क्वेश्चन एग्जाम में ट्रेंड होते ही होते हैं। तो आज इस वीडियो में हमने पाँच छः ऐसे राष्ट्रीय उद्यान लिए हैं जिनके बारे में हम चर्चा करेंगे। हमने जीव विज्ञान से भी क्वेश्चन लिए हैं, हमने सारे तरीके के क्वेश्चन लिए हैं जो आपके EVS सेक्शन में पूछे जाते हैं। जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान की बात की जाए, केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान, Nanda Devi and last one, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इस क्वेश्चन में हम आपको ऑप्शन नंबर बी को लॉक करेंगे। केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान को राष्ट्रीय पक्षी जो है पक्षियों का स्वर्ग कहा जाता है। और इसके अलावा तीन फैक्ट बच्चों को जानने चाहिए कि जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है। तो जो पहला नेशनल पार्क है वो है जिम कार्बेट और इसका नाम हेली नेशनल पार्क था। अब इसका नाम क्या बदलकर कर दिया गया है, जरा हमें कमेंट कीजिएगा।
केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है पक्षियों के स्वर्ग को, और यह है भरतपुर राजस्थान में। नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान ये भी आपके उत्तराखंड पार्ट में है, ये आपको याद रखना पड़ेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, ओणम किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? क्वेश्चन नंबर फाइव आपके स्क्रीन पर है कि ओणम किस राज्य का प्रमुख त्योहार है। Option A Paschim Bengal, option B Kerala, option C Karnataka और ऑप्शन डी तमिलनाडु। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि पश्चिम बंगाल की बात कर रहे हैं बच्चे गलत हो जाएँगे। ओणम जो है आपका केरल क्षेत्र का है, याद रखिएगा केरल क्षेत्र का है। और इसी के साथ अगर मैं बात करता हूं केरल में तो केरल ओणम हो जाएगा। पश्चिम बंगाल, देखिए ये चारों ऑप्शन मैंने ले लिए हैं, पश्चिम बंगाल, केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु। पश्चिम बंगाल जाना जाता है दुर्गा पूजा के लिए, जहां पर जूट का सबसे ज्यादा उत्पादन होता है। केरल जाना जाता है ओणम के लिए, जहां पर आप ओणम नृत्य की बात करते हो, ओणम त्योहार की बात करते हो। कर्नाटक में एक नृत्य होता है यक्षगान नृत्य, जो एग्जाम में आपके वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट तरीके से पूछा भी जाता है। तमिलनाडु की बात की जाए तो भारतीय शास्त्रीय नृत्य में जो भारत के आठ शास्त्रीय नृत्य माने जाते हैं उसमें भरतनाट्यम तमिलनाडु का एक प्रमुख जो है शास्त्रीय नृत्य है, तो इसको भी आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते हो। ये आपके चारों फैक्ट इंपॉर्टेंट हैं वी I am P आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला, निम्नलिखित में कौन सी झील कश्मीर में नहीं है? डल झील, लोनार झील, वुलर झील, गड़सर झील। अब देखिए कौन सी झील कश्मीर में नहीं है, तो जम्मू एंड कश्मीर में झीलों की बात अगर की जाए तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि झीलों की बात आए और जम्मू कश्मीर ना आए। जम्मू कश्मीर की अगर हम देखें तो डल झील है, लोनार झील नहीं है, वुलर झील है, गड़सर झील है। अब देख लेते हैं कि इस क्वेश्चन में कौन सा ऑप्शन सही होगा, मतलब मुझसे कह रहा है कि नहीं, तो आप सभी जानते हो कि डल झील जम्मू कश्मीर में है, वुलर झील जम्मू कश्मीर में है, गड़सर झील जम्मू कश्मीर में है, लेकिन लोनार झील कहां पर है? महाराष्ट्र में है। तो यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। हमसे पूछ रहा था कौन सा नहीं है, तो ऑप्शन क्या जाएगा, बी के साथ चला जाएगा। मतलब फैक्ट को आप देख लें, कल को क्वेश्चन में पूछ लिया जाए कि गड़सर झील कहां पर है तो आप जम्मू कश्मीर माने। और ये question very very most important है। अगर ये भी पूछ लिया जाए कि लोनार झील किस स्टेट में है तो वो महाराष्ट्र स्टेट में है। अगला, नदी द्वीप माजुली निम्नलिखित कौन सी नदियों पर स्थित है, यानी किस नदी में माजुली द्वीप का निर्माण होता है। नदी द्वीप माजुली की जब भी बात करते हैं तो दो क्वेश्चन बनते हैं, एक तो स्टेट पूछता है और एक तो नदी पूछता है। एक जमुना है, पद्मा है, गंगा है, ब्रह्मपुत्र। तो देखिए दोस्तों, अगर मैं बात करता हूं कि जो माजुली है ना, ये माजुली की जब भी बात होती है तो यह आपका ब्रह्मपुत्र के साथ चला जाता है। किसके साथ? ब्रह्मपुत्र के साथ जाता है दोस्तों, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर डी के साथ। इसके साथ ही स्टेट अगर पूछा जाता है तो स्टेट आपको याद रखना है, आसाम स्टेट है, ठीक है। और अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आने से पहले मैं आपको तीन फैक्ट बता देता हूं कि भारत की पवित्र नदियों में गंगा को माना जाता है। गंगा को बांग्लादेश में किस नदी से जानते हैं? तो गंगा को जो है बांग्लादेश में जानते हैं पद्मा के नाम से जानते हैं। गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त, अब गंगा इधर से आ रही थी, ब्रह्मपुत्र इधर से आ रही थी, जब आगे मिलकर एक साथ में हुई तो इन दोनों को यहां पर मिला के इसको एक कह दिया गया, क्या? इसको एक मेघना नाम दिया गया। तो ये तीनों फैक्ट बड़े एग्जाम में, यानी ये वाला फैक्ट और ये वाला फैक्ट तो बहुत ज्यादा पूछा जाता है एग्जाम में, इसको नजरअंदाज आप नहीं कर सकते, ठीक है। चलिए, सौर मंडल के बाहर सीरियस नाम के चमकीले तारे को क्या कहा जाता है? सौर मंडल का सबसे ज्यादा चमकीला तारा सीरियस नाम है, यानी सीरियस जो है स्टार कहा जाता है। लेकिन उसका एक नाम और है, उसको क्या कहा जाएगा तो ये आपको बताना है दोस्तों। तो उसको कहा जाता है डॉग स्टार कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Dog star. बात हुई है सोलर सिस्टम की, यानी सौर मंडल की। तो चलिए जान लेते हैं फैक्ट। तीन फैक्ट वो जानने चाहिए जो हर बच्चे को एग्जाम में ट्रेंड करवाते हैं, यानी हर बच्चे को जानने चाहिए। सौर मंडल की बात हुई है तो सौर मंडल की जो खोज करी है वो है कॉपरनिकस ने करी है। सूर्य किन गैसों का गोला है? तो हाइड्रोजन व हीलियम गैसेस का गोला है। सूर्य के रासायनिक मिश्रण में हाइड्रोजन का परसेंटेज कितना है? 71 परसेंटेज है, जबकि हीलियम का कितना परसेंटेज है? 29, यानी 27 से 29 परसेंट है। ये भी आपको याद रखना है। मतलब कुल मिलाकर कहा जाए कि गैसेज जो सूर्य का गोला है इसमें कौन सी गैसेज हैं? एक हाइड्रोजन है प्लस एक हीलियम है। इस चीज को हमेशा याद रखिएगा। और इन गैसेज में सबसे ज्यादा किसका पार्ट है? इसमें है आपका हाइड्रोजन का पार्ट है 71 परसेंट। अगला, मीठे पानी की झील सबसे बड़ी झील जो है किसे कहा जाता है? मीठे पानी की सबसे बड़ी झील क्या डल झील है, थोल झील है, क्या पुष्कर झील है या फिर बूलर झील है? तो दोस्तों अगर मैं बात करता हूं मीठे पानी की जो सबसे बड़ी जो झील है वो है आपकी बूलर झील। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में ट्रेंड होता है और किताबों में अलग-अलग दिया है, आपको गलत नहीं करना है। बूलर झील यानी जो आपका उत्तरी इलाका है जम्मू एंड कश्मीर वाला। पुष्कर झील राजस्थान की बात करता है और इसे जानने वाले तीन फैक्ट आपको जानने चाहिए। देखिए, हैदराबाद एवं सिकंदराबाद दो जुड़वा शहर कहे जाते हैं। पहली बात तो ये भारत के दो जुड़वा शहर हैदराबाद सिकंदराबाद। अब क्वेश्चन आता है कि हैदराबाद और सिकंदराबाद के बीच कौन सी झील स्थित है? तो हुसैन सागर। तो क्वेश्चन में यह भी पूछ लिया जाता है कि हुसैन सागर झील कहां पर स्थित है? हैदराबाद सिकंदराबाद के मध्य। बेम्बनाड झील किस राज्य में अवस्थित है? तो केरल में अवस्थित है। विश्व प्रसिद्ध खारे झील की बात करते हैं तो नाम अगर आता है तो वो सांभर झील आता है। और सांभर झील किस राज्य में स्थित है? तो यह विश्व प्रसिद्ध झील में भारत की सबसे बड़ी झील है खारे पानी की, वो है राजस्थान की। ठीक है, चलिए टेन नंबर आपके स्क्रीन पर है। टेन नंबर स्क्रीन पर यह कह रहा है कि किस राज्य की प्रमुख जो भाषा है वो खासी है। अब दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन से एग्जाम में हर बार टेट एग्जाम में पूछे जाते हैं, यानी ये एक ऐसा मात्र स्टेट है जहां से एक क्वेश्चन पूछा जाता है। अब देखिए किस राज्य की मुख्य भाषा खासी है, तो ये है आपका गारो खासी जयंतिया वाला जो पार्ट है वो मेघालय क्षेत्र है, है ना। तो गारो खासी जयंतिया एक आपकी जनजाति समूह भी है, गारो खासी जयंतिया यहाँ के लोग, गारो खासी जयंतिया यहाँ की भाषा भी है। ठीक है, तो अब आपको मैं बताता हूँ वो जानने वाले तीन फैक्ट कि एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, B I M P question, कि नौकरेक राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? भारत में नौकरेक राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो वो है मेघालय राज्य में। मेघालय राज्य की राजधानी कहाँ पर है? शिलांग है। गारो खासी जयंतिया किस राज्य की पहाड़ियाँ हैं, किस राज्य की भाषा है, किस राज्य की जनजातियाँ हैं, तो वो आंसर जाएगा मेघालय के साथ। मेरी बात समझ में आई? ये तीनों फैक्ट मेघालय से पूछे जाते हैं, कई बार बच्चे गलत करते हैं, तो इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। सबसे ज्यादा वर्षा वाला क्षेत्र मासनीराम भी यहीं पर है। किस एक संस्कृति ने अपने मृदभांडों को सर्वप्रथम चित्रित किया? मृदभांडों की बात कर रहा है दोस्तों, जवाब आपसे चाहिए कि किस एक संस्कृति ने अपने मृद भांडों को सर्वप्रथम चित्रित किया है? मध्यपाषाण, ताम्रपाषाण, नवपाषाण या फिर लौह युग। पहली बात तो मैं आपको बताने से पहले आंसर बता देना चाहता हूं, लौह युग। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि आंसर तो सभी बता सकते हैं किताबों में देखकर, लेकिन एक्चुअल में मृदभांड है क्या? तो मृदभांड दोस्तों मैं आपको बता देता हूं बहुत अच्छी तरीके से। प्राचीन काल का जो समय था और आज के समय में बिल्कुल कोई भी समानता असमानता मिलेगा, अप्स एंड डाउन्स मिलेंगे, लेकिन यहां पर मृदभांड जो है इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि जो मिट्टी के बर्तन, पत्थर के बर्तन तथा चीनी के मिट्टी के बर्तन और वस्तुएं बनाने का कार्य, सभी जितने भी कार्य जो है बर्तन से संबंधित है वो चीनी मिट्टी के बनते थे। जैसे हम एक एग्जाम्पल ले लें घड़ा, तो ये सभी मृदभांड के अंतर्गत आएंगे, है ना। जितने भी बर्तन मिट्टी और चीनी मिट्टी के बनते थे वही मृदभांड कहलाते हैं और इनका सर्वप्रथम चित्रण चित्रण मिलता है लौह युग में। ठीक है, चलिए, निम्नलिखित में कौन सी ग्रंथि वृद्धावस्था में लुप्त हो जाती है? अब देखिएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। अब आपसे क्वेश्चन तो गलत होंगे ही होंगे, क्योंकि मैं क्वेश्चन ऐसे लाया हूं क्योंकि एग्जाम में अगर EVS सेक्शन ही ऐसा है जो थोड़ा सा टफ पूछा जाता है, तो मैं क्यों यहां पर आपके लिए परेशानी खड़ा करूं, इसलिए मुझे कहीं ना कहीं टफ से टफ क्वेश्चन करा देने। अब देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपके लिए थोड़ा सा कठिन भी है, लेकिन थोड़ा सा आसान भी है। अब आप तुक्का मार के ये कह सकते हो, जैसे अगर तुक्का लग जाए तो इसका मतलब ये नहीं कि आप बिल्कुल सही हैं, इसका मतलब आप गलत हैं। एग्जाम में हमें क्वेश्चन सही करना है, हमेशा नहीं भूलना है, कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। तो सबसे पहले कॉन्सेप्ट समझिएगा कि आपके ऊपर अगर वृद्धा अवस्था का प्रकोप होगा, यानी लोग जब बूढ़े होते हैं तो रीजन क्या है? रीजन उसका होता है थाइमस। ध्यान दीजिएगा, रीजन थाइमस होता है। वृद्धावस्था में थाइमस लुप्त हो जाती है। अगर ये थाइमस हमारे शरीर में, जैसे हम लोग अभी क्या हैं, नौजवान हैं, तो हमारे अगर अंदर थाइमस है तभी तो नौजवान है। समय के अनुसार बदलता जाएगा और थाइमस लुप्त हो जाएगी, तुरंत ये बूढ़ा कर देगी। तो अगर थाइमस बनी रहे हमारे शरीर में तो हम कभी बूढ़े नहीं हो सकते। इसलिए थाइमस क्या है, ये वृद्धावस्था के ऊपर डिपेंड होती है। थाइमस गई तो वृद्धावस्था आ गया। अगला, किस राज्य में राष्ट्रीय उद्यान वैली ऑफ फ्लावर्स स्थित है? उत्तराखंड, जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, केरला। किस राज्य में राष्ट्रीय उद्यान वैली ऑफ फ्लावर्स स्थित है? तो दोस्तों मैं बता देना चाहता हूं कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा उत्तराखंड के साथ। यहां पर दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक तो शांति घाटी यानी साइलेंट वैली कहां पर है और एक है फूलों की घाटी यानी फ्लावर्स वैली कहां पर है, तो उत्तराखंड। शांति घाटी केरल में है जो बायोडायवर्सिटी के लिए जानी जाती है। फूलों की घाटी उत्तराखंड में है जो आपका यहाँ पर इसकी कैपिटल क्या है कमेंट कीजिएगा, फटाफट कैपिटल कमेंट कीजिएगा।
क्वेश्चन नंबर चौदह से आपको डिटेल बताऊँगा। विटामिन ई का महत्वपूर्ण स्रोत निम्नलिखित में कौन सा है? विटामिन से संबंधित अगर देखा जाए, ये क्वेश्चन कठिन माना जाता है। विटामिन ई का महत्वपूर्ण स्रोत निम्नलिखित में कौन सा है? ताड़ का तेल, नारियल का तेल हो सकता है, गेहूँ अंकुर का तेल, गेहूँ अंकुर का मतलब है गेहूँ अंकुरित, राई का तेल। तो दोस्तों यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ चौदह नंबर का आंसर, तो इस क्वेश्चन का आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। एक्चुअल में मैं आपको बता देता हूँ कुछ क्वेश्चन यहाँ पर क्या है। एक्चुअल में विटामिन जो ई होता है ना, ई की अगर कमी हो जाती है तो लोगों में अक्सर कन अक्सर कर जो है बांझपन रोग पाया जाता है, बांझपन रोग पाया जाता है। और फिर डॉक्टर सलाह देता है कि आप गेहूँ अंकुरित, चने अंकुरित, इन सभी का उपयोग करिएगा तो यह बांझपन रोग जो है आपका खत्म हो जाएगा। अब विटामिन की बात हुई है तो विटामिन से संबंधित कुछ पॉइंट जान लेते हैं। रासायनिक नाम पूछे जाते हैं। विटामिन ए का रासायनिक नाम होता है रेटिनॉल होता है और इससे होने वाला रोग रतौंधी होता है। विटामिन बी का रासायनिक नाम होता है थायमीन, होने वाला रोग बेरी बेरी होता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड, होने वाला रोग स्कर्वी या मसूड़ों का फूलना। और विटामिन डी का रोग कैल्सीफेरॉल जो सबसे ज्यादा पूछा जाता है, होने वाला रोग रिकेटस होता है, जिसको सूखा रोग या हड्डियों से संबंधित रोग कहते हैं। आप समझ में आई, सारी चीजें क्लियर हो गई हैं, तो बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। मानव शरीर में रक्तचाप नियंत्रित होता है। मनुष्य के शरीर में रक्तचाप जो नियंत्रित होता है दोस्तों, वो आपको बताना पड़ेगा। क्या अधिवृक्क ग्रंथि से जो है नियंत्रित होता है, थायराइड ग्लैंड से, थाइमस से, पीतपिंड से। देखिए दोस्तों, अगर मैं बात करता हूं थाइमस से, तो थाइमस वृद्धावस्था से रिलेटेड है। वृद्धावस्था अगर आता है तो इसका लुप्त होना थाइमस है। थायराइड ग्लैंड, ग्लैंड की बात करें तो इससे होने वाला है घेंगा रोग। घेंगा रोग की बात होती है तो ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। अधिवृक्क की बात की जाए तो यह होता है रक्तचाप से संबंधित, तो यह है रक्तचाप से संबंधित, तो इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर ए चला जाएगा। रक्तचाप की बात अगर होती है तो रक्तचाप को मापने वाले यंत्र को रक्तचापी, रक्तचाप मापी या स्फाइग्नोमैनोमीटर कहा जाता है। यही क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, वीआईएमपी क्वेश्चन है, इसको भी आप नोट कर लीजिएगा। सोलह नंबर, निम्नलिखित में किस राज्य का राजकीय वृक्ष बादाम है? दोस्तों राजकीय वृक्ष बादाम है, क्या आप एचपी यानी हिमाचल प्रदेश, गोवा यानी आप गोवा की बात करते हो, जम्मू एंड कश्मीर, अरुणाचल प्रदेश। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा, आप सभी बच्चे जान गए होंगे कि सूखे मेवे के लिए जो प्रसिद्ध है वो स्टेट है, सूखे मेवे के लिए जो स्टेट है वो है जम्मू कश्मीर। सबसे ज़्यादा जो आपके आ, ब, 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 जो फ्रूट्स होते हैं, ड्राई फ्रूट्स होते हैं, वो दो ही स्टेट में होते हैं, एक आपका जम्मू एंड कश्मीर में और एक आपका केरल क्षेत्र में। ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो गुजरात बंदरगाह से इन चीज़ों को पोर्ट कराया जाता है। और मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो किसके साथ, जम्मू एंड कश्मीर के साथ। अब बात हुई है थोड़ा सा यहां पर पॉइंट की कि जम्मू शहर किस नदी के तट पर बसा हुआ है, तवी नदी के तट पर। और जम्मू कश्मीर में किस जनजाति के लोग रहते हैं, तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन में कल को पूछ सकता है कि गद्दी और गुज्जर जनजाति के लोग किस स्टेट में है, तो आंसर जम्मू कश्मीर मारना पड़ेगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। साथ ही साथ गोवा की बात हुई है तो गोवा पणजी नदी के किनारे स्थित है।
वो क्या नाम, पणजी इसकी राजधानी है। और ये नदी की बात अगर करें तो मांडवी नदी के किनारे स्थित है, ठीक है, ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। और अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है ईटानगर। अगला, एलिफेंट फॉल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। एलिफेंट फॉल्स जो है किस स्टेट में अवस्थित है? मिजोरम, उड़ीसा, मणिपुर, मेघालय। एलिफेंट फॉल्स जो है किस राज्य में अवस्थित है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो मेघालय में है, यानी इस क्वेश्चन का right answer option number D के साथ। अब थोड़ा सा जान लेते हैं डिटेल। मैंने आपको बताया है कि नौकरेक राष्ट्रीय उद्यान मेघालय में है, लेकिन मेघालय की सबसे ऊंची चोटी कहां पर है? यह भी आपका नौकरेक चोटी है। मेघालय का राज्य पक्षी का नाम क्या है? हिल मैना है। मेघालय का अर्थ क्या है? बादलों का निवास। मेघालय, मेघ है ना, और आलय माने घर। मेघालय का मतलब है बादलों का निवास, बादलों का घर, ये आपको याद रखना पड़ेगा। और राजधानी क्या है दोस्तों? राजधानी है शिलोंग। क्लियर है? चले, भारत के झंडे में चरखा किस आंदोलन के दौरान दिखाया गया था? भारत के झंडे में चरखा जो है क्या चंपारण आंदोलन के दौरान दिखाया गया था, खेड़ा आंदोलन के दौरान दिखाया गया था, खिलाफत आंदोलन के दौरान या फिर असहयोग आंदोलन के दौरान? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा किसके साथ? असहयोग आंदोलन के दौरान भारत में झंडे में चरखा दिखाया गया था। इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। भारत में अमर्त्य सेन कौन है? यह क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है एक बार, और हो सकता है इस बार भी आ जाए। किसी भी व्यक्ति को लेकर एक एग्जाम में क्वेश्चन दे देता है कि भारत में अमर्त्य सेन कौन है, क्या बिजनेसमैन है, क्या आपके अर्थशास्त्री हैं, क्या आपके साइंटिस्ट हैं या फिर नन ऑफ these. तो दोस्तों भारत में अमर्त्य सेन एक अर्थशास्त्री हैं, ऑप्शन बी जाएगा। बच्चों में अंगों की अस्थियां मुड़ जाती हैं यदि कमी हो। बच्चों में अंगों की अस्थियां मुड़ जाती हैं यदि कमी हो विटामिन ए की, विटामिन बी की यानी बी वन की, और विटामिन डी की या फिर ई की। मैंने ऑलरेडी आपको बताया है कि विटामिन के बारे में मैंने तीन से चार क्वेश्चन इस वीडियो में लिए हैं और हम थोड़ा सा डिटेल जानते चलेंगे। फिलहाल अगर अस्थियों की बात हो, अभी मैंने आपको बोला कि विटामिन डी से रिकेटिस होता है, सूखा रोग होता है, हड्डियों से संबंधित समस्या होती है, ऑप्शन सी जाएगा। इसके अलावा अगर मैं दो स्लाइड देखूं यहां पर कि विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल, बी वन का थाइमिन होता है, बी टू का राइबोफ्लेविन होता है, बी थ्री का निकोटिनमाइड होता है। ध्यान दीजिएगा, निकोटिनामाइड होता है यह B one, B two, B three, बहुत इंपॉर्टेंट। बी वन सभी जानते हैं थाइमिन, लेकिन राइबोफ्लेविन भी आपके एग्जाम में आ चुका है। मैं बी थ्री भी बता रहा हूं, बी थ्री निकेटो, निकोटिनामाइड होता है। क्यों इंपॉर्टेंट है, कैसे याद करोगे? देखिए, पहले में थोड़े कम अक्षर हैं, दूसरे में थोड़े ज्यादा अक्षर हैं, तीसरे में सबसे ज्यादा अक्षर हैं, तो मतलब इस तरीके से आप लॉक कर सकते हो। सी आप सभी जानते हो एस्कॉर्बिक एसिड होता है, एस्कॉर्बिक एसिड स्कर्वी की बात करता है। विटामिन डी कैल्सीफेरॉल होता है जो हम सूखा रोग की बात करते हैं। विटामिन ई आपका टोकोफेरॉल होता है जो बांझपन हमको यहाँ पर जो है कहीं ना कहीं प्रोवाइड कर देता है, जिसके लिए गेहूं, अंकुरित चना इस तरीके के हमें खाने पड़ते हैं स्रोत। विटामिन के की बात करें जो रक्त की क्लोटिंग होती है उसको कहीं ना कहीं रोक देता है, या अगर इसकी कमी है तो आपके अंदर यह रक्त बहता ही रहेगा, तो रक्त की क्लोटिंग नहीं होती, फिलोक्विनिन कहलाता है। ठीक है, तो ये आपके केमिकल नेम हो गए। अगला, भारतीय शास्त्रीय नृत्य की सबसे प्राचीन शैली कौन सी है? भारतीय शास्त्रीय नृत्य की सबसे प्राचीन शैली दोस्तों ओडिसी है, कुचिपुड़ी है, भरतनाट्यम है या फिर आपका कथकली है। तो दोस्तों मैं बता दूँ, भरतनाट्यम इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ, और यह तमिलनाडु का है। थोड़ा सा अगर डिटेल में जाते हैं तो आपको समझना पड़ेगा। भारत में आठ शास्त्रीय नृत्यों में भरतनाट्यम कहाँ का है? तमिलनाडु का है। Very very most important. Kathak कहाँ का है? उत्तर प्रदेश का है। कथकली आपका कहाँ का है? केरल का है। एक बार स्क्रीनशॉट लीजिएगा। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है, मणिपुर मणिपुर का है, ओडिसी ओडिशा का है, सस्तरिया आसाम का है और मोहिनी अट्टम केरल का है। इसमें इंपॉर्टेंट कौन सा है? इसमें इंपॉर्टेंट दो सबसे नीचे वाले, सस्तरिया और केरल, और इसमें जो है आपके ऊपर वाले तीनों, मणिपुर और ओडिसी तो आप सभी जानते हो कि नाम से ही पता चल रहे हैं। तो छह तो आपको हमेशा की तरह याद करना है, जिसमें कथक बहुत ज़्यादा पूछा जाता है और भरतनाट्यम और मोहिनी अट्टम बहुत बार पूछा गया है। Sattriya very very most important हो सकता है इस बार एग्जाम में सस्तरिया पूछ लिया जाए, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में किसको अंतःस्रावी तंत्र का पेस मेकर कहा जाता है? थायरॉक्सिन, कैलिस्टोन और इंसुलिन या फिर एड्रिनल। तो देखिएगा दोस्तों, अंतःस्रावी तंत्र का पेस मेकर किसे कहा जाता है? तो पेस मेकर एक शब्द होता है जो हृदय में लगता है, यानी हृदय में एक पेस मेकर शब्द का यूज होता है, लेकिन यहां पर वो अर्थ अलग है। यहां पर इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो किसके साथ? थायरॉक्सिन के साथ चला जाएगा। Thyroxine is right answer. अगला क्वेश्चन, भारतीय गेंडे कहां पर पाए जाते हैं? कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान में, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में, गिर राष्ट्रीय उद्यान में। तो दोस्तों भारत में अगर गेंडे पाए जाते हैं तेईस नंबर में तो काजीरंगा, काजीरंगा ये बहुत सिंपल क्वेश्चन ले लिया था, कोई बात नहीं, बहुत सीखा है आपने। अगर मैं बात करता हूं यहां पर, यहां पर बात करता हूं क्वेश्चन नंबर चौबीस तो बहुत इंपॉर्टेंट है। कार्बेट है उत्तराखंड, काजीरंगा है आसाम क्षेत्र में, ठीक है ना, कान्हा है मध्य प्रदेश क्षेत्र में, और गिर है आपका बताइएगा गुजरात क्षेत्र में, ठीक है ना, गुजरात क्षेत्र में। अगला क्वेश्चन चौबीस तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उत्तरी भारत में बहने वाली सतलज नदी को किस नाम से जाना जाता है? यानी प्राचीन काल में ऋग्वैदिक कालीन, कालीन में नाम अलग-अलग नदियों के थे। मैं आपको चार नाम बताऊंगा भी जो एग्जाम में सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं। उत्तरी भारत में बहने वाली सतलज नदी को किस नाम से जाना जाता था? वो जाना जाता था सतुद्री के नाम से जाना जाता था। अब सतुद्री के नाम से जाना जाता है तो दोस्तों चार क्वेश्चन हम कर लेते हैं। देखिए, ब्यास नदी को बिपाशा के नाम से जाना जाता है, ठीक है ना, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, वीआईएमपी क्वेश्चन है। ऋग्वैदिक काल में जो है नदियों को जाना जाता था तो ब्यास को बिपाशा के नाम से, है ना, तो बिपाशा को अब इस समय ब्यास के नाम थे। चिनाब का पुराना नाम क्या था? तो चिनाब का पुराना नाम है अस्किनी, रावी का परुष्णी, सतलज का सतुद्री। तो ये चारों क्वेश्चन आपको याद रखने हैं, बहुत जबरदस्त है कि क्वेश्चन में ये पूछा जाए कि ब्यास का पुराना नाम क्या है या बिपाशा का नया नाम क्या है, चिनाब का पुराना नाम क्या है या अस्किनी का नया नाम क्या है, रावी का पुराना नाम क्या है या परुष्णी का नया नाम क्या है, सतलज का पुराना नाम क्या है, सतुद्री का नया नाम क्या है।
भारत का सबसे ऊँचा बाँध टिहरी बाँध और किस नदी पर बना है? यानी टिहरी बाँध है कहाँ पर और किस नदी पर बना है? तो दोस्तों आप सभी जानते हो कि आप उत्तराखंड की बात करते हो चाहे आप उड़ीसा की बात करो, लेकिन उत्तराखंड की जब आप बात करते हो तो भागीरथी नदी की बात होती है, इसलिए ऑप्शन डी जाएगा। पीनियल ग्लैंड कहाँ पर स्थित होती है? 26 नंबर। पीनियल ग्लैंड कहाँ पर अवस्थित होती है? कमेंट कीजिएगा। 26 नंबर का जो आंसर जाएगा वो किसके साथ जाएगा बताइए दोस्तों। 26 नंबर का आंसर किसके साथ चला जाएगा? पीनियल ग्लैंड कहाँ पर अवस्थित होती है? 26 नंबर, तो यह जाएगा आपके मस्तिष्क में होती है, ब्रेन में होती है, इस चीज को भूलना मत। और इससे एक क्वेश्चन पूछा जाता है, क्या तीसरा नेत्र भी कहा जाता है? तीसरा नेत्र किसे कहा जाता है? तो पीनियल ग्लैंड को तीसरा नेत्र कहा जाता है। अगला, भारतीय मरुस्थल को क्या कहते हैं? 27 नंबर से आपके चार क्वेश्चन में कवर कराऊँगा, समझिएगा। भारतीय मरुस्थल को क्या कहा जाता है? गोबी, सहारा, थार, आटाकामा। तो दोस्तों मैं बता दूँ आपको कि भारतीय मरुस्थल को कहा जाता है थार का मरुस्थल कहा जाता है। और चार क्वेश्चन वो आपको याद करने हैं कि जैसे गोबी बहुत पूछा जाता है, वीआईएमपी पॉइंट में नोट कर लीजिएगा कि गोबी मरुस्थल भारत में कहाँ, विश्व में कहाँ पर है। तो एशिया का गोबी है वो चीन में, अगर ऑप्शन में चीन है तो चीन मारिए, मंगोलिया है मंगोलिया, दोनों की सीमाओं को निर्धारित करता है। जैसे जो आपका थार है ये भारत और पाकिस्तान का है, क्या है? भारत और पाकिस्तान का। यहाँ पर भारत जो है यहाँ पर भूल गया, कोई बात नहीं, जैसलमेर वाला इलाका आपने देखा होगा, पाकिस्तान और भारत के बॉर्डर को यहाँ पर कहीं ना कहीं करता है। तो थार का मरुस्थल दो देशों में है, भारत पाकिस्तान। गोबी का दो देशों में है, चीन मंगोलिया। इसी तरीके से सहारा जो है वो 11 से 12 देशों में, तो सबसे बड़ा जो है सहारा ही है अफ्रीका महाद्वीप में। और दोस्तों अगर आटाकामा की बात करें तो यह है आपका दक्षिण अमेरिका में। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, निम्नलिखित में कौन सा एक उत्तर भारतीय नृत्य है? निम्नलिखित में कौन सा एक उत्तर भारतीय नृत्य है? तो मैं आपको ऑलरेडी नृत्य की एक आठ शास्त्रीय नृत्य की एक सूची दिखा चुका हूँ, आठ शास्त्रीय नृत्य की एक सूची दिखा चुका हूँ। फिलहाल उत्तर भारतीय उत्तर प्रदेश से संबंधित, तो ऑप्शन जाएगा ए के साथ, कथक के साथ। प्रथम परख नली शिशु का नाम क्या था? प्रथम परख नली शिशु का नाम क्या था? दोस्तों हमने देखा है, आप सभी बच्चे बहुत ब्रिलियंट हो, हमने ये देखा है कि कम समय के अंदर अगर बच्चों को पूरी डिटेल के साथ, शिद्दत के साथ एक टीचर पढ़ा दे तो मुझे नहीं लगता कि अगर वो समय वेस्ट करता है तो जितना समय वेस्ट अगर टीचर ही करेगा तो उतना स्टूडेंट के ऊपर प्रेशर बढ़ेगा। मुझे ये लगता है कि अगर क्वेश्चन आप करा रहे हो तो लिमिट समय में कराइए। मैंने पूरी डिटेल के साथ, पूरी शिद्दत के साथ लगभग 25 से 27 मिनट के अंदर ये वीडियो खत्म की है और आप उम्मीद कर सकते हो कि क्वेश्चन को मार्क नहीं मारा है, क्वेश्चन की बहुत अच्छी से डिटेल आपको बताई है। परख नली शिशु का नाम लुइस ब्राउन माना गया है, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर जाएगा डी के साथ। क्वेश्चन नंबर 30, सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है दोस्तों? तो याद रखिएगा, तीस नंबर आपके स्क्रीन पर आ चुका है कि जब सब्जियों को धोया जाता है, काट के अगर धोया जाए फिर बनाया जाए तो विटामिन सी जो है नष्ट हो जाता है, इसलिए ऑप्शन जाएगा भाई बी के साथ। और ये रहा दोस्तों थोड़ा सा एक बार फिर से मैं आपको बताऊंगा कि विटामिन ए का जो है रेटिनॉल होता है रासायनिक नाम, बी का होता है थाइमिन, सी का होता है एस्कॉर्बिक एसिड, डी का होता है कैल्सीफेरॉल, ई का होता है टोकोफेरॉल और के का होता है फिलोक्विनिन। तो जितने भी बच्चे यहाँ पर Guruji WORLD EXAM STUDY पर देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपना स्कोर बताएं कि आपने इस वीडियो में कितना सीखा। अपने चार दोस्तों को बताएं भी Guruji वर्ल्ड के बारे में, उनको शेयर भी कर दें। दोस्तों आप सभी से कहना चाहेंगे कि ईमानदारी सिलेक्शन के लिए ईमानदारी से सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें, जी you are you J I एक space W O R L D, ठीक है ना। Guruji WORLD EXAM STUDY में आने वाले हर शेर हर शेरनी का स्वागत था, अभिनंदन था और हमेशा इसी तरीके से आप मोटिवेट रहिए और इसी तरीके से आप पढ़ते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद।